नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने NDA सांसदों को रक्षाबंधन के दौरान मुस्लिम महिलाओं से मिलने के लिए कहा है। पीएम ने सांसदों से कहा कि रक्षाबंधन के दौरान कार्यक्रम आयोजित करें और मुस्लिम महिलाओं तक पहुंच बढ़ाएं। सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि पीएम मोदी ने सोमवार को पश्चिम बंगाल, ओडिशा और झारखंड के NDA सांसदों के साथ हुई मीटिंग में ये बातें कही हैं। मीटिंग में मौजूद कुछ सांसदों ने बताया कि पीएम मोदी ने समाज के हर तबके से जुड़ने पर जोर दिया है। मीटिंग में पीएम मोदी ने ट्रिपल तलाक बैन करने के फैसले पर भी बात की। उन्होंने कहा कि इस फैसले से मुस्लिम महिलाओं को काफी राहत मिली है। संसद ने 2019 में ट्रिपल तलाक को बैन करने के लिए बिल पास किया था। इसके बाद तीन तलाक देना अपराध बन गया, जिसके लिए पति को जेल भी हो सकती है। पिछले मन की बात कार्यक्रम में भी पीएम मोदी ने मुस्लिम महिलाओं के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि सरकार के हज पॉलिसी में बदलाव करने के बाद हज जाने वाले लोगों की संख्या बढ़ी है। इस साल 4000 मुस्लिम महिलाओं ने बिना महरम पति या पुरुष रिश्तेदार के हज किया है। पीएम मोदी ने पश्चिमी यूपी, कानपुर और बुंदेलखंड रीजन के 45 NDA सांसदों के साथ भी मीटिंग की। मीटिंग में प्रधानमंत्री और दूसरे सीनियर भाजपा नेताओं ने समाज के अलग-अलग तबकों के लिए किए जा रहे कामों के बारे में बताया। मीटिंग में पीएम मोदी ने कहा, विपक्ष ने चोला बदला है, चरित्र वही है। चोला बदलने से चरित्र नहीं बदलता है। यूपीए के दामन पर कई दाग है, इसलिए उसने नाम बदलना पड़ा है। उन्होंने कहा, NDA स्वार्थ के लिए नहीं, त्याग के लिए बना है। बिहार में हमारे ज्यादा एमएलए थे, फिर भी नीतीश कुमार को सीएम बनाया। पंजाब में अकाली सरकार में हमारे एमएलए अधिक संख्या में थे, हमने वहां डिप्टी सीएम का पद भी नहीं मांगा। उन्होंने कहा कि सांसद सरकार की योजनाओं को जनता तक ले जाए। सरकार ने कौन से काम किए हैं वो जनता को बताएं। सांसद अपने क्षेत्र में लोकल मुद्दों पर बात करें। 2024 के चुनाव भी हमारी सरकार बनेगी। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।